जब तक ज़िंदगी है बेटा तो जग के कुछ कर लो, वरना मरने के बाद भी से भर्ती क्लियर करके अभी इधर बैठा हुआ तो कुछ मेडिकल इशू के कारण मैं छड़ गया। तो मैंने सोचा कि मैं खुद फौजी बन नहीं पाया तो कम से कम मेरे जब तक जीवन है तब तक कुछ फौजी तो मैं तैयार कर लूँ।
नमस्कार, मैं सोनाली अग्रवाल और आप देख रहे हैं Public Prole Points. आज हम ranchi के मोराबादी ग्राउंड में हैं, जहां पर commando defence academy की तरफ से एग्ज़ाम कराया जा रहा है। यह एग्ज़ाम jharkhand कांस्टेबल की तैयारी के लिए कराया जा रहा है और आप जैसे कि देख सकते हैं कितने लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मतलब लड़कियों की तादाद भी काफ़ी ज़्यादा है और लड़के भी पूरी तरीके से एग्ज़ाम में मतलब अपीयर हुए हैं। और बेसिकली यह एग्ज़ाम जो है वो commando defence academy की तरफ से कराया जा रहा है।
jharkhand एक्साइज।
कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं और जीतने वालों को प्राइज़ भी दिया जाएगा। रोहित भैया ने इसमें इनाम भी रखा है, जो टॉप टेन होंगे उनको प्राइज़ भी दिया जाएगा। यहाँ के कोच हैं, इनसे पूछते हैं कि ये एग्ज़ाम किस चीज़ के लिए है।
आ, पहले सभी को जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। तो जो भी बच्चे आ, मुझे देख रहे हैं, पहले तो मैं सभी को बता देना चाहता हूँ कि जो एग्ज़ाम हो रहा है, पहले उत्पाद सिपाही जो jharkhand के वैकेंसी आया हुआ है, कुछ ही दिनों के बाद इनका फिजिकल शुरू होगा और रिटर्न शुरू होगा। तो पहले हम लोग फिजिकल की भी तैयारी दे रहे हैं और सप्ताह भर सभी बच्चों को पढ़ाते हैं, उसके बाद हम लोग रिटर्न का संडे को टेस्ट लेते हैं।
commando defence academy खोलने का जज्बा कहाँ से आया और कैसे शुरुआत हुई, बताइए भैया।
और मैं अभी सभी को ये बताना चाहता हूँ कि ये कोई जज्बा खुद से पैदा हुआ है, क्योंकि खुद को लेकर चले थे हम। खुद ही भर्ती 2015 से मैं भर्ती की तैयारी कर रहा हूँ, 2023 आ चुकी है। तो मैं इसी बीच में हम मेरा जो टैलेंट था, मैं स्पोर्ट्स मैन हुआ, एनसीसी कैडेट हुआ, तो बच्चे हमसे जुड़ते चले गए। मैं 16 टाइम्स भर्ती क्लियर करके अभी इधर बैठा हुआ, तो कुछ मेडिकल इशू के कारण मैं छड़ गया। तो मैंने सोचा कि मैं खुद फौजी बन नहीं पाया, तो कम से कम मेरे जब तक जीवन है तब तक कुछ फौजी तो मैं तैयार कर लूँ। और ऐसे नहीं है कि सर मैं पैसे के लिए काम कर रहा हूँ, मैं फ़ीस है मेरा एक रुपया है फ़ीस है साल भर का, जो सबसे सस्ता फ़ीस बोला जाता है। गुरु दक्षिणा मैं सबसे एक रुपया ही लेता हूँ, वहाँ साल भर ट्रेनिंग देता हूँ, जिससे हमारे यहाँ हर साल बच्चे सौ बच्चे जॉब पे जा रहे हैं और बच्चे यहाँ पे आकर ट्रेनिंग कर रहे हैं, बाहर के भी बच्चे आ रहे हैं ट्रेनिंग करने के लिए उनको। और जज्बा है खुद से लिए हम, क्योंकि पहले पहले बच्चे को क्या होता है ना, मेडिकल का पता ही नहीं होता, जैसे मेरे तरह से गाँव के बच्चे होते हैं, मैं खुद गाँव से उठ के मैं इस शहर में आया हूँ और बच्चे को ट्रेनिंग दे रहा हूँ। तो मैं मेडिकल छठा हूँ, तो मैंने कसम खाया कि जब तक मैं हूँ तब तक बच्चे को पहले मैं तैयारी करवाऊँगा, पूरा बॉडी जांच करूँगा, तब उनको भर्ती भेजूंगा, ताकि उनका जो सपना है वो पूरा हो सके।
और भैया मतलब जो आप ये कर रहे हैं, जैसे संडे को आप सबका एग्ज़ाम लेते हैं, ठीक है, और हम लोग तो है कि संडे को मतलब उठना क्या है, संडे को हमारा रेस्ट डे होता है, हम लोग तो बेड पे ही मतलब सोए रहते हो, और आप इतना सुबह उठ के इतना लोगों के लिए करते हो, इतनी तैयारी करते हो, ये सब मोटिवेशन आपको आता कहाँ से है, ये बताइए पहले।
ये सब मोटिवेशन सब बच्चों को देख कर आता है, क्योंकि जीवन में एक दिन ना एक दिन हम दुनिया को छोड़ना है। तो कहने का मतलब है, मेरे पिताजी हमको एक बार बोले थे कि जब तक ज़िंदगी है बेटा तो जग के कुछ कर लो, वरना मरने के बाद भी सोना है। तो क्यों ना हम लोग को जीवन मिला है तो जग के कुछ कर ले, सोना कोई बहाना है, मरने के बाद कोई आपको उठाएगा नहीं। तो उस वक्त हम आराम से सो जाएंगे, जब तक जीवन में है तब तक जगेंगे और अपना काम और बच्चों के लिए काम कर रहे हैं हम।
धन्यवाद भैया। देखा आपने भैया कितने ज़्यादा मोटिवेटेड हैं अपने काम को लेकर और इनमें इतना जज्बा है क्योंकि इन्होंने भी अपनी लाइफ में बहुत सफलताएं असफलताएं देखी, जिसके वजह से आज भैया हमारे लिए इतना कुछ कर रहे हैं। कि और भी चीज़ों की जानकारी के लिए देखते रहे Public Prole Points और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।